दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे ई टी टेन टूर्नामेंट के एक और मुकाबले के बारे में जो खेला जाएगा brd vs vcc के बीच में। अगर दोनों टीमों को कंपेयर किया जाए तो vcc की टीम है दोस्तों वो काफ़ी अच्छी और मजबूत टीम है brd के अकॉर्डिंग। अब बात करें पिच के बारे में तो दोस्तों पिच है वो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों के लिए ठीक ठाक है। जो बल्लेबाज थोड़ा सा टाइम स्पेंड करके बल्लेबाजी करेंगे वो यहाँ पे अच्छे रन लगा सकते हैं और दोस्तों जो बल्लेबाज जल्दबाजी करते हैं वो यहाँ पे जल्दी अपना विकेट गंवा देते हैं। अब दोस्तों अगर vcc पहले अगर बल्लेबाजी करेगी तो आपको 120 के आसपास का टारगेट देखने को मिल सकता है। अगर brd पहले बैटिंग करेगी तो हो सकता है 80 के आसपास ही स्कोर आपको नजर आए। अब बात करते हैं brd के बारे में। दो मुकाबले खेले हैं, एक इकतालीस रन से हार कराए हैं, एक मुकाबला सात विकेट से, और तीसरा मुकाबला इनका लाइव चल रहा है पीएसएम के खिलाफ। इसका जो भी दोस्तों अपडेट आएगा इन्फॉर्मेशन आपको रिकॉर्ड के साथ टेलीग्राम में मिल जाएगी। टीम की ओर से आमिर हुसैन और एस नागराज लगातार ओपन कर रहे हैं। आमिर हुसैन वैसे तो दोस्तों पिछले सीजन में बेस्ट ऑलराउंडर प्लेयर रहे थे, लेकिन यहां अभी तक बैटिंग पूरी तरह से फ्लॉप रही है। गेंदबाजी में पहले मैच में तो कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन लास्ट मैच में दोस्तों दो ओवर में दस रन खर्च करके एक विकेट निकाला। तो दोस्तों टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, दो ओवर कंप्लीट डालेंगे तो कभी भी दोस्तों यहाँ पे आपके लिए गेम चेंजर प्लेयर बन सकते हैं, तो एक अच्छी पिक रहेगी। एस नागराज है दोस्तों, पहले मैच में ग्यारह, लास्ट मैच में पंद्रह किए थे। बैटिंग के अलावा अगर नीड होगी तो एक और स्पिन गेंदबाजी भी कर सकते हैं। पिछला सीजन काफ़ी खराब रहा था। आशीष माटा वन डाउन बल्लेबाजी कर रहे हैं, पहले मैच में उन्नीस, लास्ट मैच में चौबीस रन बनाए थे। गेंदबाजी में पहले मैच में एक और बारह रन, कोई विकेट नहीं, लास्ट मैच में बॉलिंग नहीं मिली। ए वासुदेवन टीम की कैप्टनसी कर रहे हैं, बैटिंग कुछ खास नहीं रहती है। लास्ट मैच में दस रन पे नाबाद जरूर रहे थे। बैटिंग के अलावा दोस्तों पावर प्ले के अंदर ये दो ओवर करने वाले हैं। पहले मैच में तो इनको भी दोस्तों काफ़ी मार पड़ी, विकेट नहीं मिला। दूसरे मैच में इकोनॉमी में सुधार किया, दो ओवर में मात्र दस रन खर्च किए, लेकिन विकेट यहाँ पर भी इनको नहीं मिला था। मोहम्मद अंसार है दोस्तों, पिछला सीजन ठीक ठाक था, लेकिन यहाँ पर दोनों मैचेस में दोस्तों अभी तक पाँच का आंकड़ा नहीं छू पाए हैं। सुरेश रामरो नंबर पाँच और छः पे बैटिंग करेंगे, इनकी बैटिंग कुछ खास नहीं रहती है, लेकिन गेंदबाज काफ़ी अच्छी है। पहले मैच में भी एक विकेट और दूसरे मैच में भी दोस्तों एक विकेट निकाला और दो ओवर कंप्लीट गेंदबाजी कर रहे हैं। अजिंक्य दम दे रहे हैं, पहले मैच में नंबर सात पर आए, चार रन बनाए, लास्ट मैच में बैटिंग नहीं मिली। इनके बाद रघुवेंद्र सिंह है दोस्तों, पहले मैच में दो ओवर तेरह रन एक विकेट निकाला, दूसरे मैच में दो ओवर में दोस्तों बीस रन खर्च के कोई विकेट इनको नहीं मिला। नवीन जोसेफ पहले मैच में एक ओवर ग्यारह रन कोई विकेट नहीं, लास्ट मैच में दोस्तों जीरो पॉइंट दो ओवर गेंदबाजी की, पांच रन खर्च करके इन्होंने एक विकेट निकाला। कुशल मिश्रा अभी तक ज्यादा परफॉर्म करने का मौका नहीं मिला है। हरिकृष्ण पेटा का भी सेम आ रहा है, ना बैटिंग मिली है ना बॉलिंग मिली है। बेंचेज के प्लेयर में यहाँ पे एक पीयूष त्रिपाठी नाम के इनके अच्छे प्लेयर बैठे हुए हैं। जो भी कोई दोस्तों नया प्लेयर खेलेगा रिकॉर्ड के साथ अपडेट आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दो लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब बात करते हैं vcc के बारे में। उससे पहले अगर दोस्तों आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ मोटिवेशन के लिए एक लाइक जरूर कर दें और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर दबा लें।
vcc दोस्तों ज़बरदस्त मजबूत टीम है, इससे टूर्नामेंट की दावेदार टीम भी बोल सकते हैं। पहला मुकाबला सात विकेट से, दूसरा मुकाबला इक्यासी रन से विन किया था, लेकिन तीसरे मुकाबले में दोस्तों काफ़ी बड़ी यहाँ पे फिक्सिंग सी नजर आ रही थी, क्योंकि टॉप ऑर्डर के जो मैन प्लेयर है दोस्तों वो काफ़ी खराब स्ट्रोक खेलते हुए आउट हुए थे और वो मुकाबला ये छः रन से हार गए थे। टीम की ओर से सी पियर्स और सिद्धार्थ गौड़ लगातार ओपन कर रहे हैं। पियर्स दोस्तों एक एवरेज परफॉर्मर बल्लेबाज है, बैटिंग में तो ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों इनसे उम्मीदें मत लगाइएगा, लेकिन विकेट कीपिंग के पीछे से जरूर आपको अच्छे पॉइंट दिलवा सकते हैं। पहले मैच में चार, फिर सत्रह और लास्ट मैच में अठारह बनाए थे। सिद्धार्थ गौड़ एक अच्छे पावर हिटर बल्लेबाज हैं, अठारह, पैंतालीस और लास्ट मैच में दो बनाए। बैटिंग के अलावा दोस्तों कभी गेंदबाजी कर लेते हैं, कभी नहीं भी करते हैं। पहले मैच में एक और पाँच रन जीरो विकेट, फिर बॉलिंग नहीं की। लास्ट मैच में एक ओवर में बारह रन खर्च करके एक विकेट निकाला। बैट प्लस बॉल दोनों में दोस्तों अच्छी पिक है, तो बिल्कुल आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। ऋतिक तोमर एक हार्ड हिटर बल्लेबाज हैं, लेकिन दोस्तों एक मैच में छब्बीस किए थे, बाकी दो मैच में अभी तक पूरी तरह से फ्लॉप रहे हैं। बैटिंग के अलावा कभी दो तो कभी एक ओवर डालते हैं। अब तक तीन मैच के अंदर दोस्तों इन्होंने एक विकेट निकाला है। तो ऋतिक तोमर भी दोस्तों बिल्कुल एक पावर पिक रहेगी और पिछले सीजन में गौड़ और तोमर दोनों ने दोस्तों जबरदस्त ऑलराउंडर प्रदर्शन किया था, दोनों काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर हैं। इनके बाद फेडरिक एड्रिज, पहले भी मैंने आपको बताया था ये हिट और मिस टाइप वाला बल्लेबाज है। जब तक क्रीज पे रहेगा दोस्तों खराब स्ट्रोक खेलते हैं, कई बार आउट हो जाते हैं, कई बार दोस्तों रन निकल जाते हैं। पहले मैच में छत्तीस नाबाद, दूसरे मैच में उनतीस नाबाद, लास्ट मैच में दोस्तों अपना खाता नहीं खोल पाए। एक मैच में बॉलिंग भी की थी, ज़्यादातर दोस्तों ये गेंदबाजी नहीं करते हैं, तो गेंदबाजी से बिल्कुल उम्मीद मत रखिएगा, लेकिन बैटिंग में जरूर बीस पच्चीस रन बना के दे सकते हैं। वी हासा लास्ट मैच में पहली बार खेले थे, नंबर पाँच पे बैटिंग करते हुए तेरह बनाए। पिछले सीजन में इनको ज़्यादा कुछ मौके नहीं मिले थे। जस कुमार पटेल हैं, बैटिंग इतनी अच्छी नहीं रहती है क्योंकि काफ़ी लेट इनको लाया जाता है। हालांकि लास्ट मैच में मौका मिला तो इन्होंने दोस्तों लगभग ग्यारह गेंदों में ये अठारह रन बनाए थे। एबिलिटी है इनके पास बैटिंग करने की। बैटिंग के अलावा दोस्तों लगभग दो ओवर डालते हैं। पहले मैच में दो विकेट, दूसरे मैच में एक विकेट, लास्ट मैच में एक ओवर डाला और ग्यारह रन खर्च करके एक विकेट निकाला। तो बिल्कुल एक अच्छी और पावर पिक यहाँ पे रहेगी। ए हयात दोस्तों काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, पेसर गेंदबाज हैं। लास्ट मैच में दो ओवर में मात्र तेरह रन खर्च करके दोस्तों इन्होंने तीन विकेट टीम को निकाल के दिए। निर्मल कुमार दोस्तों मैन गेंदबाजों में से एक है, लेकिन अब तक दो मैच में गेंदबाजी की है। दोनों में इकोनॉमी तो दोस्तों देखोगे काफ़ी अच्छी रही है, लेकिन विकेट ये नहीं निकाल पाए हैं। लेकिन कभी भी दोस्तों बड़े विकेट निकाल सकते हैं, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। वेंकटेश मगरशिया में पहले मैच में कुछ नहीं मिला था, लेकिन दूसरे मैच में तेरह रन खर्च करके एक विकेट और लास्ट मैच में दोस्तों दो ओवर में मात्र दस रन खर्च करके तीन विकेट निकालने में कामयाब रहे। शुभ्रांशु चौधरी दोस्तों टीम के मैन गेंदबाजों में जाने जाते हैं, लेकिन अब तक इस सीजन में तीन मैच में पांच ओवर डाले हैं और पूरी तरह से विकेट लेस रहे हैं। लेकिन ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों, कभी भी विकेट निकाल सकते हैं। बैन स्मिथ एक मैच में बैटिंग आई नंबर पाँच पे, वहां पर ये छह रन पे नाबाद रहे थे। गेंदबाजी वगैरह दोस्तों ये करते नहीं हैं। बाकी बेंचेस के प्लेयर में भी दोस्तों इनके एक दो अच्छे प्लेयर बैठे हुए हैं, विक्रांत गोदारा जैसे, यहाँ से एलेक्स सिरिसेना। तो जो भी कोई खेलेगा दोस्तों रिकॉर्ड के साथ अपडेट टेलीग्राम में मिल जाएगी। और टेलीग्राम ज्वाइन करने के दोस्तों दो लिंक मैंने वीडियो के नीचे भी डाल दिए हैं। अगर link by the way work ना करें तो आप सीधा टेलीग्राम में जाके भी हमें सर्च कर सकते हैं। आपको टाइप करना है डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सीधा सर्च करके जुड़ जाना है टेलीग्राम के अंदर। और दोस्तों इस मुकाबले की मेरी जो फाइनल अपडेटेड टीम रहेगी वो दोस्तों पूरा टॉस पे डिपेंड रहेगी। तो टॉस के बाद जो भी दोस्तों चाहे स्मॉल लीग की टीम हो या फिर ग्रैंड लीग की टीम हो आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तब तक के लिए दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हर फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम बिल्कुल मिस मत करें। टाइप करें डब्ल्यू जी एफ ट्वेंटी फोर और सर्च करके जुड़ जाएं टेलीग्राम के अंदर। Thank you friends, all the best.